सो हेलो गाइस, स्वागत करते हैं आप सबका फिर से एक नए बेहतरीन वीडियो में। और आज की इस वीडियो में हम आपको Xtech Splendor Xtech के बारे में कुछ ऐसी चीज़ बताएंगे कि इसमें क्या क्या चेंज है और क्या चेंज किया है तो फ़ायदा है उससे कि नहीं है। आज की इस वीडियो में यही बताने वाले हैं आपको, तो वीडियो में बने रहिएगा एंड तक। तो चलिए करते हैं वीडियो को हम स्टार्ट और आपको यहाँ पर सारा चीज़ डिटेल में बताते हैं। तो पहले बात करते हैं गाइस इसके मीटर के बारे में। देख सकते हो इसका जो मीटर है वो चेंज है। ये जो है अब ब्लूटूथ कनेक्टिविटी के साथ आता है, ऐसा कंपनी का कहना है। लेकिन इसमें मेरे साथ एक प्रॉब्लम है, आपको बताऊंगा। पहले आप इसको देख लो भाई, ये पूरा चेंज है, देख सकते हो आप। कुछ इस तरीके से लुक आता है। यहाँ पर चेक मारो आप, देख रहे हो। तो यहाँ पे देखो पहले आप इस तरीके से कुछ लुक आता है एक्स्ट्रा, आपने देखा ही होगा, आपको दिखाने का ज़रूरत नहीं है, लेकिन अगर कोई बंदे नहीं देखे तो उनको दिखा दे रहा हूँ। यहाँ पे देखो इस तरीके से लुक आता है। तो ऑन करोगे तो यहाँ पे आपको बहुत सारा फीचर मिल जाए। आप देख सकते हो न्यूट्रल, तेल कितना है, इंजन चेक लाइट, स्टैंड जो लगा हुआ है उसका लोगो यहाँ पे दिखाई दे रहा है आपको। यहाँ पे देख सकते हो अपने हिसाब से आप कुछ भी लिख सकते हो, जैसे कि मैंने यहाँ पे लिख करके रखा हुआ है अल्लाह अकबर। देखना अभी आप यहाँ पर स्टार्ट होगा, आप देखो अल्लाह अकबर, देख सकते हो। यहाँ पर आप कुछ भी अपना नाम भी डाल सकते हो, कुछ भी कर सकते हो यहाँ पे आप, आपके ऊपर है। इसका एक ऐप आता है जिसके मदद से आप इसको चेंज कर सकते हो। देख सकते हो मैं अभी गाड़ी में बैठ चुका हूँ और अभी देखो यहाँ पर स्टैंड का जो है लोगो आ रहा है। अभी देखो मैं स्टैंड इस तरीके से यहाँ पे इसे उठा देता हूँ और यहाँ पे देखो ये जा चुका है। अब मैं इसको लगा दूंगा तो वापस से ये स्टैंड का जो स्टैंड लगा हुआ है उसका आपको लोगो यहाँ पे दिख जाए, वहाँ इसका यहाँ पे सिंबल आपको दिख जाएगा कि भाई ये स्टैंड लगा हुआ है। इससे क्या है कि आप इसको जैसे कि बहुत सारे लोग क्या करते हैं गाइस कि यहाँ पर ही स्टैंड लगा हुआ रहता है और गाड़ी लेकर के निकल जाते हैं। हालांकि ऐसा हो चुका है सिस्टम कि स्टैंड लगा हुआ पहले गियर डालोगे तो गाड़ी तो बंद होना ही है, लेकिन वहाँ पर ही आपका दिख ही जाएगा वहाँ पर आगे में कि हाँ भाई स्टैंड लगा हुआ है। इसकी वजह से आप देख करके अपनी गाड़ी को आगे बढ़ा सकते हो। तो खैर तो गाइस यहाँ पे देख सकते हो और क्या क्या सिंबल आ रहा है, मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर देखो i3s neutral में है भी गाड़ी, देखो न्यूट्रल से हट चुका है तो लोगो हट चुका है। यहाँ पर इंजन चेक लाइट, जैसे आप गाड़ी स्टार्ट करोगे गियर डालोगे तो ये आप ये आपका हट जाएगा वहाँ से। बाकी अगर इंजन में कुछ प्रॉब्लम आता है तो प्रॉब्लम है जा कर के सर्विस सेंटर सर्विस सेंटर जाइए आप और इंजन का कुछ इंजन का चेकअप कराइए। देख सकते हो मोड का बटन दिया हुआ आपको, यहाँ पे आप इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पे ट्रिप ए ट्रिप बी, और यहाँ पे देख सकते हो टोटल गाड़ी कितना चल चुका है वो आपको यहाँ पे दिखा रहा है, शो कर रहा है बारह हज़ार चार सौ चालीस। यहाँ पे कितना स्पीड में जाएगा वो आपको शो करेगा, तेल कितना है वो आपको शो करेगा, सारा चीज़ आपको यहाँ पर बताएगा। और दूसरे चेंजिंग की बात करें तो गाइज़ यहाँ पे देख सकते हो इसका जो कलर आया था बहुत ही बेहतरीन कलर मुझे ये लगा था, ब्लैक और ब्लू। हालांकि इसका दो कलर आया था, ब्लैक और ग्रे भी आया था और ब्लैक और ब्लू भी आया था, और एक पूरा ब्लैक आया था जो कि मार्केट में बहुत ज़्यादा चला है। और उसका मतलब डिजिटल मीटर भी आता था और नॉर्मल मीटर जो मिलता है कांटा वाला वो भी आया था। तो ब्लैक वाला तो बहुत चला था, तो मैंने सोचा कि भाई यूनिक कर रखते हैं थोड़ा सा गाड़ी को, तो ये फिर मैंने निकाला था ब्लैक एंड ब्लू। उस टाइम मार्केट में ये कलर जो है बहुत कम दिखता था, तो लोगों तो लोग पूछते थे कि भाई ये तूने पेंट कराया या फिर कंपनी के साथ आया है। तो मैं भाई फिर उन लोगों को बताना पड़ता था कि भाई ये कंपनी के साथ आया, मैंने कोई इसमें चेंजिंग नहीं करवाया है। तो वो लोग बोलते थे वाह भाई क्या कलर है, सेक्सी लग रहा है, ये लग रहा, वो लग रहा भाई। मतलब जहाँ गाड़ी खड़ी कर देने से भाई लोग चार लोग इसको देखते ही थे, देखते। मुझे याद है बहुत अच्छे तरीके से। अभी तो खैर ये नॉर्मल हो चुका है, अभी बी एस सेवन भी आ चुका है, जैसे कि आपको मालूम ही है। तो खैर इसका जो है दूसरा चेंजिंग है वो इसका कलर में किया था कंपनी ने, और ये कलर बहुत ज़्यादा बेहतरीन निकाला था। तीसरा जो चेंजिंग है गाइस, इसके यहाँ पे देख सकते हो हैंडल। मैंने इस नॉर्मल मैंने यहाँ पे नॉर्मल Splendor भी चलाया है और ये तो मैं चलाता ही रहता हूँ। गाइस मुझे बहुत ज़्यादा डिफरेंस लगता है इसके हैंडल में, क्योंकि वो जो है थोड़ा सा मतलब छोटा हैंडल है और ये जो है थोड़ा सा बड़ा हैंडल है। यहाँ पे चेक मारो आप,
लग रहा ना आपको थोड़ा सा बड़ा हैंडल, वो क्या है, वो यहाँ।
तक है मान लो यहाँ तक छोटा है वो, जितना ये हैंडल बाहर निकल रहा है उतना ये अंदर है। तो जो चेंजिंग है वो इसका है हैंडल, और इसका हैंडल थोड़ा सा मुझे अच्छा नहीं लगता है मुझे चलाने में। बस है एक एक दोस्त है मेरा जिसके पास है नॉर्मल Splendor है, ये डिजिटल वाला नहीं है, तो वो चलाता है तो बोलता है भाई ये हैंडल मुझे बहुत अजीब लग रहा है यार। और मैं भी चलाता हूँ, ऐसा बात नहीं, मैं भी चलाता हूँ तो मुझे भी थोड़ा सा अजीब लगता है जब मैं वो Splendor plus चलाता हूँ तब। ये Splendor Xtech है तो मुझे फ़र्क महसूस होता है गाइस। तो जो बात है तीसरा है इसमें हैंडलिंग का, जो कि थोड़ा सा इसमें हैंडलिंग का फ़र्क है। तो सबसे बड़ा चेंजिंग है यहाँ पर जिसकी वजह से पहचान होता है कि ये Xtech है, वो है इसका एलईडी सेटअप जो यहाँ पर मिलता है कंपनी के साथ, जो आया है यहाँ पर फ्रंट वाइज़र पर ये है। जैसे कि आप गाड़ी स्टार्ट करोगे तो ये ऑटोमेटिकली जल जाएगा, देख सकते हो आप। इसको आप चाहोगे इसको आप चाहोगे कि बंद करके चले तो भाई ये पॉसिबल नहीं है। ये स्टार्ट करोगे तो आप स्टार्ट होगा वो लाइट, आप बंद करोगे गाड़ी तब ही वो बंद होगा। ऐसे आप सोचोगे कि उसको बंद कर दें तो भाई ये पॉसिबल नहीं है। और पांचवा चीज़ की बात करें तो यहाँ पे देख सकते हो इसका जो फ्रंट वाइज़र जो है ये मतलब इस नॉर्मल जो Splendor plus है उससे बड़ा है, क्योंकि यहाँ पर ये देख सकते हो यहाँ पे जो है उसका दो यहाँ पर मीटर आता है, तो उसके हिसाब से ये कंपनी इसको बड़ी करके बड़ी है, मतलब ये वाली उसके हिसाब से कंपनी इसको बनाई है, तो ये थोड़ा सा फ्रंट वाइज़र बड़ा है नॉर्मल Splendor plus के मुकाबले। गाइस बाकी सब चीज़ तो नॉर्मली है, सारा चीज़ सेम है, इंजन वगैरह सेम है, टायर वगैरह सेम है, सारा चीज़ सेम है और कोई चीज़ चेंज नहीं है इसमें। तो तो आज की इस वीडियो करते हैं यहीं पे ख़त्म, मिलते हैं अगली वीडियो में। अगर वीडियो में कोई भी चीज़ की कमी रहेगी तो ज़रूर कमेंट करना, और पिछला वीडियो आपने नहीं देखा है, मैंने इसके बारे में पांच पूरी चीज़ ही बताई थी, तो अगर लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप ज़रूर उसको चेकआउट कर लेना। मैंने उसमें आपको अच्छे से समझाया, अगर आप Splendor plus ले रहे हो या फिर आपके पास है तो आप उसको देख लेना वीडियो को। तो thank you में तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।